दार जिले के मनावर शेत्र के ग्राम बोरलाई में ग्रामिनों ने बच्चा चोर गिरो समझ कर छे किसानों के साथ लाठी डंडो और पथरों से जम कर बार पीट की इस घटना में किसान बुरी तरह घायल हो गए घायलों का अस्पता ले जाया गया जहां एक की मौत हो गई जानकारी के अनुसार घायल किसान और जिन जिले के लिंबा पिपलिया निवासी बताय जा रहे हैं जो बोरलाई शेतर में काम करने वाले मज़ूर को वापस लेने पहुंचे थे तथा उसके ना नुकुर करने पर उसे दिये गए एडवांस पैसो की मांग कर रहे थे तथा उसे वापस ले जाने की कोशिश कर रहे थे जिसके चलते शोर शराबा होने के बाद ग्रामनों ने उने बच्चा जोर गिरो समझा और पीछा किया तथा ग्राम बोरलाई में लोगों ने घेर लिया वहें इनकी गारी रोक कर जम कर मार पीट की गई गारी में तोड़ फोल कर आग लगा दी गई विनोद मुकाते सिवपूर खिड़ा जिला इंदोर तेसिल सामिर सर हम सुबह छे बज़े हमारे घर से आये थे तो तिल्ला धाना पर हमने रिपोर्ट डिलवाई और यह पांच मजदूर हमारे पांच आदमियों के यहां रहते थे और पचास पचास जार रुपे लेकर आये थे और इन्होंने कल फोन करके हमको बुलाया कि आपके पैसे ले जाओ तो हमने तिल्ला धाना पर वहां पर बोला पुलिस वालों को कि ऐसे सी बात है उन्होंने गया बोला कि चले जा और हम गाउं में गए और उन्होंने फत्तर मानना गाड़ी पे चालू कर दिया तो हम भगे इसे ही रोड़ा रोड़ तो आगे उन्होंने बोल दिया कि बच्चे चोर बच्चे चोर और फिर आगे हमको रोक कि गाउं में खुब पीटा नरें शर्मा नामे मेरा लिंबा पिपलिया उज्जेन जिला का रहने वाला हूं सर हम मजदूर के पैसे लेने आये थे यहां और बस उन्होंने पत्तराव चालू कर दिया हम पहुचे और सर वो हमारे आपानी देने ग्यों में इसमें आये थे दाड़की के लिए तो हहां दाड़की कर रहे थे घर से हम चले तेला थाने आये त महां थाना पे सुचना थी गटना में लोगों ने जम कर उत्पात भी मचाया लोगों का आरोफ ही कि पुलिस को सूचना देने के बाद भी घंटों तक मौके पर पुलिस नहीं पहुंची कि पुलिस को पहले फोन लगा चुके थे जुनापानी वाले रमेज भाई सरपंच पुलिस आई बहुत लेट करीब करीब पुलिस को आने में देर से दो घंटे लग गए तब तक यहां मेरा बहुत सारा नुक्सान हो चुका था और तीन व्यक्ति साहिद अंदर थे जो भाग मेरे पीछे वाली दुकान के भी शाटर तोड़ के उदर से भी यह लोग घुशने कोशिज करा और दुकान पूरी तर शाती पोचाई यहां से जो मोबाइल था मोबाइल चोरी हो गया लेटटाप पे नुक्सान पोचा है दुकान के काउंटर तोड़ दिया है और तब तक कटना के सूचना के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और उन्हें अस्पिताल रेफर किया गया जहां एक की मौत हो गई वही पूरे मामले में जिला पुलिस अदिक्षक आदित प्रताप सिंग ही मनावर पुलिस चार्च में जुट गई फिलाल पुलिस आरोपियों के तलाश कर रही है वियरो रिपोर्ट खबरबान नियूज धार